नमस्कार, मैं RAUSHAN आप सभी दोस्तों को स्वागत करता हूं आज के नए वीडियो सेशन में। दोस्तों आज मैं लेके आया हूं galway krisham के शानदार प्रोडक्टों की श्रेणी में से एक खास प्रोडक्ट की चर्चा आज आपके बीच में होने वाली है, जिसका नाम है दोस्तों G-bio phosphate advance, जो कि दोस्तों एक bio fartilizer product है। दोस्तों यह एक फॉस्फेट घुलनशील फफूंद तरल जैव उर्वरक है। तरल मतलब पानी के रूप में जैव उर्वरक है। दोस्तों दोस्तों बात करें इसमें ट्राइकोडर्मा बियर्डी मिला हुआ है, जो कि एक प्रतिरोध फफूंद है, यानी फफूंद का नाम है, जो कि मिट्टी और बीज से उत्पन्न होने वाले रोगों को प्रभावी ढंग से रोकती है। कौन से रोग? जैसे कि पदगलन, जड़ गलन, उखेरा, चारकोल रोट, ब्राउन रोट, आर्द्र गलन इत्यादि रोगों को ठीक करने में काम करती है। ये देख लीजिए दोस्तों, जड़ गलन यानी जड़ गल चुका है इस तस्वीर में, इसको कहते हैं जड़ गलन। इसमें देख लीजिए पत्ते सूख जाते हैं और पीले पड़ जाते हैं, इसे बोलते हैं उखेड़ा। इसे बोलते हैं चारकोल रोट इस तीसरे पिक में, जिसमें काला काला रंग का तना में में लग जाता है, सूखने लगते हैं जड़। और ये देख लीजिए दोस्तों, इसमें ब्राउन रोट कहते हैं, इसमें भूरा भूरा कलर के फलों पे लग जाते हैं। ये सारे रोग दोस्तों कवक एवं जीवाणुओं के वजह से उत्पन्न होते हैं। पिक में जो सारी चीज़ें देख रहे हैं दोस्तों, इन तमाम रोगों को ठीक करने में काम करती है। समझते हैं दोस्तों उत्पाद के मुख्य लाभ। बहुत सारे लाभ हैं, कुछ मुख्य लाभ आपके बीच में रख रहा हूं। पहला, जैसे मिट्टी की उर्वरा शक्ति में सुधार करना, इसका एक मुख्य काम है। दूसरा दोस्तों, फसलों में नया जीवन लाता है, ये एक दूसरा फायदा दोस्तों। तीसरा, मिट्टी में फॉस्फेट की मात्रा को बढ़ाता है, फॉस्फेट होना मिट्टी में बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। चौथा, फसल की उत्पादन को बढ़ाता है, यानी उत्पादन आपका बढ़ेगा। पांचवा दोस्तों, फसल की क्वालिटी को बढ़ाता है, गुणवत्ता को बढ़ाता है। छठा दोस्तों, सूक्ष्म जीवों की गतिविधियों पर दुष्प्रभाव नहीं डालता, जिससे पौधे को ताकत मिलती है। दुष्प्रभाव डालेगा तो जीव, सूक्ष्म जीव खत्म हो जाएंगे। फसलों को फफूंद एवं जीवाणुओं एवं अन्य प्राकृतिक आपदाओं से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। ये कमाल का फायदा है दोस्तों। दोस्तों यदि आप मार्केट में मिलने वाले रासायनिक फॉस्फेट को यूज करने के बजाय G-bio phosphate advance को यूज करते हैं तो जैविक तरीके से फसल उत्पादन को बढ़ावा दे सकते हैं तथा अन्य बीमारियों से लड़ने में पौधे की मदद कर सकते हैं दोस्तों। इसलिए जरूर इसका इस्तेमाल करें या करवाएं। प्रयोग विधि, कितना मात्रा में प्रयोग करें, कैसे प्रयोग करें। स्प्रे G-bio phosphate advance को 500 ml से एक, एक लीटर लीजिए और उसको 100 से 150 लीटर पानी में मिलाइए और उसको स्प्रे कर दीजिए। फिर 10 दिन के बाद पुनः स्प्रे कीजिए, बेहतर रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। समझते हैं बीज का उपचार। 10 M L G biophosphate advance को प्रति 1 केजी बीज के दर से, यानी 1 केजी बीज में 10 M L G biophosphate advance को मिलाना है। उसके बाद उसको छाया में सुखाना है, उसका, उसके बाद उसको सूखने के बाद तुरंत उसका बुआई मिट्टी में करना है। इससे क्या होगा, अंकुरण में अच्छा प्रभाव पड़ेगा, यानी बीज अंकुरित जल्दी होगा, साथ ही साथ रोग से लड़ने से भी क्षमता बढ़ेगी, यानी रोग से भी मुक्ति मिलती है उस पौधे को। क्लियर है दोस्तों, या फिर उस बीज को। आगे समझते हैं हम लोग कि पौधे और कटिंग यानी कलम का उपचार। 50 M L G biophosphate advance को 1 लीटर पानी में घोल बना लीजिए, फिर उसमें पौधे या कटिंग को डाल करके 10 मिनट तक भिंगाइए, फिर छाया में सुखाकर उसका रोपाई कर सकते हैं। इससे पौधे की अच्छी तरह से जड़ का विकास होता है, यानी पौधे का जब उपचार करते हैं तो उसका जड़ का अच्छी तरह से विकास होता है। ड्रेचिंग, ड्रेचिंग होता है दोस्तों, पौधे की जड़ों में दवा डालने की प्रक्रिया को ड्रेचिंग कहते हैं। दवा और पानी को मिला करके जो डालते हैं उसको ड्रेचिंग कहते हैं। ड्रेचिंग कैसे करें तो 1 से 1.5 लीटर बायोफॉस्फेट एडवांस को 100 लीटर पानी में मिलाइए। 1 से 1.5 लीटर यानी एक डिब्बा से 1.5 डिब्बा 100 लीटर पानी में मिलाइए, फिर पौधों की जड़ों में डालिए। उससे उखेड़ा एवं अन्य बीमारियों से बचाव किया जा सकता है दोस्तों। समझते हैं दोस्तों मिट्टी का उपचार। 500 से 1 लीटर जी बायोफॉस्फेट एडवांस यानी ये डिब्बा जो है आधा डिब्बा या फिर एक डिब्बा पूरा, सड़ी हुई गोबर या फिर नम गोबर, नम गोबर जिसमें नमी हो, ठीक है, या फिर जैविक खाद में मिलाकर 24 घंटे तक उसको सुखा लीजिए। और ध्यान दीजिए कि वो नमी हो उसमें, वो तो मैंने पहले ही बता दिया। और इसके बाद उसको बीज बोने से पहले जब मिट्टी फसल में मिट्टी तैयार होती है तो उस समय मिट्टी में उसको डाल दीजिए। कितना में डालना है? 1 एकड़ में। चलिए समझते हैं दोस्तों किस किस फसल में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, किस किस फसल में नहीं कर सकते हैं। इसे आप सभी प्रकार के फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं, केवल मशरूम में इसका इस्तेमाल ना करें। जैसे कि सभी प्रकार की सब्जी होती है, सभी प्रकार के फल, सभी प्रकार के अनाज, सभी में इस्तेमाल आप कर सकते हैं, परंतु मशरूम में नहीं। रख रखाव, इसको रख रखाव कैसे करें? सिंपल है, घर के किसी कोने में छाया में ठंडी जगह पे इसका स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। डब्बा खुलने के 10 दिन के भीतर इसका प्रयोग जरूर कर लें। यदि प्रोडक्ट शेष बच जाए तो गोबर या राख में मिला करके दोस्तों मिट्टी में डाल करके ऊपर से मिट्टी से ढक दीजिए, फिर जरूरत पड़ने पर निकाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। कहाँ से खरीदे और कितना में मिलेगा, प्राइस क्या है इसका, चलिए समझते हैं। इसे आप किसी भी गैलवे डिस्ट्रीब्यूटर संपर्क करके खरीद सकते हैं या फिर ग्लेज की किसी फ्रेंचाइजी में या फिर गैलवे शॉप में जाके खरीद सकते हैं। कीमत के लिए और विशेष जानकारी के लिए कंपनी के द्वारा बनाया गया दोस्तों Customer Care हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या फिर वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट ये रहा W W W dot galway glaze dot com. Description में मिलेगा कंपनी का Customer Care नंबर और ये वेबसाइट भी दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं मेरे द्वारा बताई गई सारी जानकारी आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। समझ में ना आया हो या फिर मुझसे बात करना चाहते हो तो आपको करना क्या है आपको पता ही है। आप हमें इंस्टाग्राम पे दोस्तों फॉलो कीजिए, रौशन राजा अस्सी इक्यावन, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा इंस्टाग्राम का भी। कमेंट करके अपना राय देना चाहते हैं या अन टाइप का कोई वीडियो चाहते हैं तो कमेंट आप जरूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो, मेरा मेहनत अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ साथ शेयर करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर, ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुँचाए ताकि उनको अच्छा लाभ मिल सके। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही खूबसूरत वीडियो के साथ, खूबसूरत जानकारी के साथ। Best of luck, so thank you very much दोस्तों।